व्यूर्ग अभी इस वीडियो में हम देखेंए क्लास 10 के क्लास 10 शाइनस अभी परिट्रिकुलरी कहुं तो बायो के इंपोर्टन डायेग्राम जो हम से एकजामें पुछेशाते हैं सबसे पहरा जो डायेग्राम दे रखा है वो दे रखा हमें नियूरॉन का या फिर जिसको का बना होगा बीच में क्या होगा इसके nucleus होगा इसका command center है यह जो cell body है से काफी सारे fibers निकल रहे रहते हैं जिनको हम कहते है dendrite डेंटराइट का काम क्या होता है basically dendrite का काम होता है signal को receive करना और इस cell body से यह जो सबसे बड़ा बड़ा जो इस cell body से निकल रहा है उसको हम कहते हैं एक्जोन उसको हम कह देंगे एक्जोन, एक्जोन को का हमें signal को आगे transmit करना to the next neuron या फिर किसी muscle तक यह काम होगे एक्जोन का एक्जोन के विए हमें particular कुछ cell देखने को मिलते है जिनको हम कहते हैं swan cell जिनको हम कहते हैं swan cell swan cell क्या सिक्रीट करते हैं myelin sheath बनाते हैं और जहां पे myelin sheath absent होती है जहां पे myelin sheath absent होती है उस जगे को हम बोलते हैं node of ranvir not ranvir sing उसको हम बोलेंगे node of ranvir तो यह अपनी information हो चुकी है किसके बारे में नवसाल या फिन न्यूरोन के बारे में एक चीज़ और कि जो exon होता है यहां पे जो electrical signal चल रहा था यहां पे neuron के अंदर जो electrical signal चल रहा था इस signal को chemical में convert करना और दूसरे वाले synapse से cross करवा देना दूसरे वाले neuron तक पहुचा देना by crossing the synapse यह काम होता है इस neuro transmitter का जो basically acetyl koline हमें देखने को मिलता है next slide पे हमें important diagram दे रखा है human excretory excretory system का मैंने try किया है आपके NCRT के diagram भी इसमें include हो जो NCRT में जो image दे रखिया है as well as कुछ hand written या फिर hand drawn diagrams भी हो इसके अंदर ताकि आपको easy रहे उनको draw करके practice करने के लिए तो excretory system में हमें देखने को मिलते है pair of kidneys सबसे बहले हमें देखने के मिलें के स्क्रिट इसमें pair of kidneys ये जो kidneys होती है इनका color होता है जैसा कि हमें देखने को भी मिल रहा है इन kidneys का color कैसा होता है इनका color होता है radish brown इनका color होता है radish brown in color ये kidney कैसी होती है या bean shape की होती है कैसी होती है भाया these kidneys are bean shape ये जो kidney है इनके एंदे small unit पाई जाती है millions of small unit पाई जाती है जिसको हम कहते है nephron, smallest of functional unit of kidney जिनको हम कहते है nephron इस kidney का काम क्या होता है blood को filter करना इस kidney का काम क्या होता है blood को filter out कर दिना ये जो red वाली है ये है arota ये जो blue वाली हमें देखने को मिल रही है this is vene kava this is basically vene kava ये जो blue वाली देखने को हमें मिल रही है ये क्या होगी अरे ये क्या हुआ this is basically vene kava जो blue वाली हमें देखने को मिल रही है चलो hand drone वाले diagram पर आ जाते हैं कि यहां पर क्या दे रखाए one second तो अब देखिए ये हो चुगी अपनी left kidney ये connected है किस से एक tube से जिसका नाम है urator कितनी kidneys होती हैं दो kidneys होती हैं human body के अंदर urator भी कितने होते हैं दो होते हैं तो kidney ने जो भी blood filter किया है kidney ने जो भी blood filter किया वो कहां जाता है urator के पास जाएगा अब तक जब तक brain से signal ना है उसको बहार निकालने के लिए और कहां से बहार हो जाएगा वो urethra से release out हो जाता है हमारा urine ठीक है urethra से release out हो जाएगा हमारा urine एक चीज और ये जो kidney filter कर ये mainly क्या होता है ये होता है urea plus some ions जो चीज kidney filter करने ही कोशिश करती है चलिए moving on to the next slide तो ये वाला diagram भी important है इसको भी आप अच्छे से कर सकते हैं इसकी labeling भी आप से पूछी जा सकती है ठीक है तो ये अच्छे से देख लेना इसको विश्र से लिख देते हैं ये हमारी kidney ये है एक ट्यूब जिसका नाम है ureter इसको बोलेंगे urinary bladder और last में हमें क्या देखने को मिलता है last में हमें देखने को मिलता है urethra urethral opening urethra next slide अब हमने बात की थी kidney की जब हम kidney की बात कर रहे हैं तो हमने देखा तो वहाँ पे कुछ small sub units होते हैं इसको हम कहते हैं बड़े ही प्यारे से nephron ठीक है जो millions में पाई जाती है kidney units ये जो nephron होते हैं इसमें काफी सारे parts होते हैं ठीक है कुछ ऐसा आप इसको करके बना सकते हैं ट्राइ करता हूं फिर एक हमें लूप देखने को मिल जाएगा कुछ ऐसा आजा फिर वापस से और ये जाके open हो जाता है collecting duct के अंदर काफी सारे neuron का secretion ही खटा होता है ठीक है तो ये तो हो गया collecting duct ये वाला हो चुका है bowman's capsule जरूर ही नहीं है जो NCRT में देखा आपको as it is draw करना है थोड़ा सा ऐसा भी draw कर सकते हो क्योंकि उन्हें पता है you are not an art student science के बच्चे हो जरूर नहीं सबके diagram अच्छे हो तो ये bowman's capsule हो जाएगा यहाँ पे tuft of capillaries होती है जिनको हम क्या बोलते हैं glomerulus जिनको हम बोलते हैं glomerulus glomerulus हो गया bowman's हो गया pct bowman's capsule के वो वाली convoluted tubule जो पास में है p से पास में p से proximal तो उसको बोलते है pct वो वाली convoluted tubes जो से दूर है तो d से दूर d से dct फिर ये वाला क्या है collecting duct हो जाएगा ये वाला क्या है loop of handlay या फिर कह सकते हैं handless या फिर कह सकते हैं handless loop भी कह सकते हैं इसको चलो NCRT के आप डाइग्राम में देख लेते हैं क्या-क्या दे रख है सबसे पहले हैं ये रहा ये जो C-shape का structure दिख रहा है इसको हम कहते हैं bowman capsule इसको हम कहेंगे bowman capsule यहां पर कुछ tuft of capillaries होती है जो काफी डाइभी arteries वागरिस के मिलने से बनती है जिसको हम कहा रहे है glomerulus जिसको हम कहते है glomerulus फिर ये पार्ट आगे जाके एक tube में convert हो रहा है जिसको हम कहा रहे है PCT tubular part of nephron ये सबसे पहला है तो इसको कहेंगे PCT फिर ये जो नीचे दिख रहा है yellow वाला ठीक है ये जो जा रहा है इसको कहते है loop of handle इसको कहेंगे loop of handle इस loop of handle के around देखो कुछ है ना ये vessels है arranged है इनको cover करते हैं इनको कहते है vasa recta इसको कहते हैं vasa recta कहेंगे फिर loop of handle से आगे जाके अपना नेफरोन के इसमें अपन होता है DCT converted into DCT और लास्ट में कहते है collecting duct तो ये डाइग्राम हो चुगा है किसका नेफरोन का नेफरोन विल हैल्प into the filtration of blood कैसे करवाता है filtration by filtering by in three steps सबसे पहरा step होता है ultra filtration सब कुछ भार फेक दे जाता है फिर PCT वगर में कुछ चीज़े reabsorb ही जाती है तो दूसरा step हो जाता है reabsorption and finally तीसरा step होता है secretion ultra filtration चल रहा है हमारा glomerus and woman capsule के साइड में reabsorption PCT में चल रहा है फिर secretion वगर है filter होता है चल ये next वगराम देखते हैं ये same चीज है same diagram दे रखा है हमें nephron का थोड़ा easy way में दे रखा है ये वगरा इसलिए include किया था क्योंकि आप exam में ये भी draw कर सकते हो तो ये वगरा क्या हो चुका है ये हो चुका है bowman's capsule उपर ये जो दे रखा ये क्या है glow merulus ये क्या हो चुका है PCT ये वाला क्या हो चुका है loop of handle and ये क्या हो चुका है DCT यानि distal convoluted tribune PCT यानि proximal और last क्या है last हो चुका है collecting duct ठीक है इतना label करने के वाल में नीचे लिग भी देना किसका डाइगराम है ये डाइगराम है nephron का structure of nephron इसके बाल में जो important डाइगराम है वो है human heart ठीक है वो डाइगराम किसका है human के heart का काफी important डाइगराम है अच्छे से practice कर ले ना इसकी human heart का diagram दे रखा है human heart में basically 4 chambers होते है 4 chambers होते है यहां पर present उन 4 chambers में से 2 upper chamber होंगे ठीक है 2 upper chamber होंगे और 2 ही lower chamber होते है 2 upper chambers होते हैं उनको क्या बोलेंगे उनको बोलेंगे atria या फिर atrium या फिर atrium जो lower chambers उनको बोलते हैं ventria या फिर ventricles या फिर ventricles atria ठीक है तो ये वाला देखो सबसे पहले ये वाला ये वाला कौन सा हो चुक है left atrium ये वाला कौन सा chamber है this chamber is known as left atrium तो जो भी lungs के पास जो अक्षिनेट ब्लड आ रहा है उसको pulmonary vein कहा तक लेके आ रहे left atrium में left atrium से वो कहा जाता है left ventricle में left ventricle से वो अरोटा उगर के तुरू पूरी बोड़ी में पिर महा से blood ये वापस जाता है कहां पे जाएगा when a car wash के तुरू आ जाएगा right atrium में दिख रहे है ये right atrium right atrium में आता है blood right atrium से right ventricle तो ये रखा right ventricle दे रखह है right ventricle से वापस किसके दरू होते वे वापस होते वे pulmonary artery के दरू कहां चला जाएगा lungs में चला जाएगा तो देख लिजी, नामकरन देख लेते हैं फिर से left atrium हमने देख लिया ये वाला part इसको left atrium बोलेंगे जिसको हम बोलते हैं सेप्टा या फिर सेप्टम बोल देंगे फिर राइट अट्रियम के अंदर कुछ है न वेन से ब्लड वगर लेके आ रही है उनको बोलते है वैने कवा ठीक है दो टाइप की होती है इसको बोलते है इसको बोलते है इन फीरियर वैने कवा वह अपसे लंग्स में चला जाता है फिल्टर होने के लिए तो ये डाइगराम हो चुका है human के heart का this diagram is of human heart चलिए next diagram देखते हैं जो exam में पूछा सा सकता है उससे पहले यही दे रखा है अगर आपसे पिछे वाला draw नहीं होता है तो आप ये वाला भी draw कर सकते हो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है ये वाला diagram भी आप draw कर सकते हो इसमें ये वाला क्या हो जाएगा left atrium left ventricle right atrium the right ventricle इस तरह से बी आप denote कर सकते हो वैने कवा से right atrium तक आएगा यहां से left atrium में blood कहां से आता है left atrium में blood कहां से आएगा pulmonary प्लमुनरी आर्ट्री से प्लमुनरी आर्ट्री से वापस लंग्स के पास चला जाएगा तो यह वाला डियागरम यह बना सकते हो कोई आपके पास चीजे सही लिखोगे अगरे सारी चीजे सही से मैंशन करते ना फिर जो काफी जाले इंप्रेंट डायग्राम है वह है फीमेल रिप्रोडट्री सिस्टम का इसे वाला डागरम इंप्लीं किया जो थोड़ा सा द्रो हो रहा है ताकि आप इसको अच्छे से देख सक है arg cell बनाना I can you female gamete बनाना एक तो female gamete बनाता है और और साथ में नाते हैं फीमिल अर्रमोंस में कौन मनाता है औरी भीनाता है और भी को और को आुटर। छो क्या कहते हैं ओवी डक्ट कहते हैं जिसको कहेंगे ओवी डक्ट ठीक है ओवरी को और यूट्रस को कनेक्ट करने के लिए डक्ट होती है जिसको कहते हैं ओवी डक्ट या फिर दूसका दूसरा नाम होता है फैलोपियन ट्यूब तो यह जो फैलोपियन ट्यूब होती है ठीक है तो ओवरी हो चुकिए इसका काम बता दिया, उसके बार में next structure उसका नाम क्या है, oveduct है, oveduct आके जाके open हो जाता है uterus में, किस में open हो जाता है, uterus, और uterus में जो खाली जगह होती है, इसको बोलते है uterine cavity, इसको क्या बोलेंगे, uterine cavity, और uterus की जो दिवार दिखरी है आपको यह वाली, इसको क्या बोलेंगे uterine wall, तो uterine wall और uterine cavity, दोनों को मिला के क्या बन जाता है, uterus बन जाता है, uterus के नीचे एक कनाल दिखरी है, जिसको हम बोलते है, cervix, और उसके जस्ट नीचे हमें देखने को मिलता है वजाइना, इन दोनों को मिला के बोलते है, birth कनाल, इन fallopian tube तक, कहां तक चला जाएगा, fallopian tube तक चला गया, अब fallopian tube में क्या आता है, fallopian tube में release होता है egg cell, यह जो egg cell था female का, ठीक है, यह pass होता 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 होता, कहां तक पहुंच जाता है, इस fallopian tube तक पहुंच जाता है, अगर यह meet कर जाएगे, तो क्या हो जाएगा, fertilization हो ठीक है लेकिन अगर यह मीट नहीं करते हैं तो फैटिलाइशन नहीं होगा और जो एंडोमेट्रेम बनाई गई थी फीटस को होल्ड करने के लिए वह ब्रेक हो जाएगी और वह मैंस्ट्रॉल ब्लड के थुरू बाहार निकल जाती है ब्लड एंड म्यूकस के फॉर्म में बोडी से बहार निकल जाती है जिसको हम मेंस्ट्रॉल साइकल भी कहते हैं या फिर मेंस्ट्रॉइशन कहते हैं तो यह फीमेल रिप्रडॉक्टिव स्ट्रॉक्चर हो गया और ध्यान रखना मेल एंड फीमेल दोनों में से एक पक्का आए अब डाइग्राम है यहां पे मेल रिप्रोडॉक्टिव सिस्टम का अब डाइग्राम है मेल रिप्रोडॉक्टिव सिस्टम का मेल रिप्रोडॉक्टिव सिस्टम में इंकल्यूड होती है पेयर ओफ टेस्टिस इस टेस्टिस का काम क्या है मेल गैमिट बनाना दूसरा इस टेस्टिस्टिरोन, male hormone का नाम क्या है, testosterone male gamit, क्या बोलते हैं प्यार से, sperm बोलते हैं, ठीक है, तो testis हो गया, यह क्या बनाएगा, यहाँ पर, sperm बनाएगा, ठीक है, testis नहीं हाँ पर बनाए, sperm, इस sperm को, और यह जो testis होता है, एक pouch में होता है, ठीक है, testis is stored in a pouch, उस pouch का नाम होता है, scrotum, scrotum, अभी देखो, हमें पता चला है, testis में क्या बन रहा है, hormone बन रहा है, testosterone, यह फिर sperm बन रहा है, इनको बनाने के लिए क्या ची होता है, एक particular temperature ची होता है, एक particular क्या ची होता है, temperature ची होता है, ठीक है, जो normal body temperature से क्या होता है, जो normal body temperature से कम होता है, तो scrotum में क्या होता है, वो particular temperature प्रोवाइड करना, sorry, two to three degree centigrade, lower temperature प्रोवाइड करना, normal body temperature से, कौन करता है, scrotum करता है, तो इसलिए testis का होती है, outside the abdomen cavity, in a pouch called scrotum, तो यहाँ पे testis हो चुकी है, यह sperm कहाँ pass होता है, यह sperm pass हो जाएगा, कहाँ पे, एक duct दिख रही है आपको, epididymis, epididymis से होता हुआ, यह कहाँ चला जाता है, वास difference में, epididymis एरी, ठीक है, इस से होता हुआ, वास difference में, वास difference से होता हुआ, कहाँ तक चला जाएगा, फाइनली, इट विल एर्टु दा, यूरेथ्रा, यूरेथ्रा क्या होता है, common opening होती है, for urine and the semen, urine and semen के लिए क्या होती है, common opening, अब आप बोलों कि भाईया, आपने इसको semen क्यों का है, इसको sperm क्यों नहीं का, अरे भाईया देखो, यहाँ से जो निकल रहा है, वो क्या है, sperm है, यहाँ तक जो आया है, वो क्या है, sperm है, इस sperm के साथ में, इस seminal vesicle का secretion, इस prostate gland का secretion, यह दोनों कुछ liquid निकालते हैं, fluid निकालते हैं, तो इनका fluid, इस semen के साथ जब mix हो जाता है, तो इस particular चीज को हम क्या बोलते हैं, semen बोलते हैं, इस particular चीज को हम क्या बोलेंगे, semen बोलेंगे, तो यूरेत्रा जो है, वहाँ से क्या निकलता है, urine भी निकलता है, और semen भी निकलता है, लेकिन दुनों एक time पर नहीं निकलेंगे, फिर ये युरेत्रा के बाहर ये जो membranous structure इसको कहते है panis, ठीक है, male panis तो ये diagram हो चुका है किसका male reproductive system का इसको भी अच्छे से ready करना है बता चुका हूँ कि female और male वाले में से दुनों में से एक आएगा female वाले के ज़्यादा chances हैं लेकिन फिर भी male वाला कर लेंगे तो ये panis हो चुका है ठीक है, scrotum आपको समझाई दी है क्या होता है और कहां पर होता है ये रहा, ठीक है ये क्या है जहां पर testis store है जिसके अंदर इसको क्या कहते है, crotum यहां पर लिख भी रखा था diagram है, sorry तो यह रहा, scrotum scrotum के अंदर क्या होते हैं, testis होती है testis से जो sperm निकल रहा है, क्यारी कर रहा rapididymis, rapididymis से ये जो tube इसको vast difference बोलेंगे, vast difference से होता हुआ वो उनकुछ glands के साइडे में जा रहा है seminal vesicles and prostagland ये दोना अपना secretion इस sperm के साथ छोड़ देंगे ये क्या है, parts of flower का, ठीक है ये भी असान diagram है, easy diagram है इसलिए पूछा भी जा सकता है parts of flower में सबसे पहले दे रखा है enter के बारे में, सबसे पहले किसके बारे में दे रखा है enter हो गया, जो male part होता है ठीक है, enter, enter हो जो male part होता है इस हो क्या बोलेंगे, stamen, enter and filament दोनों को include करके हम क्या बोलते है, stamen बोलते है stamen, female part हो क्या बोलते है, pistil stamen के अंदर दो पाट आते है, कौन से? enter and the filament, enter क्या थो देखो, bylobed दो लोब दिख रहे हैं, left and right में तो bylobed structure होता है इसको कहते है, entererness कहते है enter के नीचे की तरफ जो एक hook दिख रहा है станов mix should be cast on filament, इस enter में क्या बनते हैं? pollen grains बनते है, क्या बनते हैं इस enter में pollen grains, साइड में लिखता हूं तो सबसे पहले, enter है enter कैसा होता है, bylobed structure होता है इस एंथर में क्या form हो रहे हैं, pollen, grain form हो रहे हैं, इन pollen grain में क्या पाया जाएगा, male gamete पाया जाएगा, इन pollen grain में क्या पाया जाता है, male gamete पाया जाता है, दूसरा ठीक है, एंथर and filament, ये दोनों ही किसके पार्ट है, stamen के पार्ट है, किसके पार्ट है, stamen के पार्ट है, तो stamen is divided into enter and filament filament क्या होता है long stock like structure होता है जो एंथर को उपर ले जाने में help करता है और एंथर बाइलोड structure है जहां pollen grain form होती है pollen grain के अंदर भी क्या पाया जाता है milk gamete पाया जाता है दूसरा जो structure है किसी typical bisexual flower में किसी typical bisexual flower की बात कर रहा हूं है तो दूसरा जो इसमें structure ऊसको कहते है पिस्टिल कहते है उसको कहेंगे पिस्टिल पिस्टिल के वैसक लिए तीन पार्ट होएं कौन-कौन से stigma को not stigma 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 style and the ovary and the ovary stigma style and ovary ठीक है stigma क्या करता है landing platform की तरह काम करेगा stigma किसके तरह काम करता है stigma act as the Lending Platform जहां पर pollen grain आके गिरते हैं स्टाइल क्या है? Connect करता है स्टीग्मा को कैता है किस से? औरी से, वह होता है स्टाइल फिर लास्ट जो Bulge सा structure दिख रहे है उसको कहते है औरी, उसको क्या कहेंगी? यह जो structure दिख रहे है, इसको क्या कहे देंगे? ओवरी इसको कहाई देगे ओवरी जहां पर क्या पाई जाएगा female gamete पाई जैएगा जहां पाई जाएगा female gamete बनेगा जहां embryos होते हैं embryos होते हैं फीमिल gamete पाई जाएगा तो यह हो चुक है ठीकल फ्लावर फ्लावर के अंदर जो जो colored part होता है पैछल्स और जो green part होता है इंसेक को अट्रेक करने काम हता है किसी-किसी में यह colorless भी होता है क्यों क्योंकि वह wind या फीर water से pulinate होता है उनको इंसक के requirement नहीं है लेकिन जिन flowers को अप्लावर्स को इंसक के requirement होने के लिए उसमें क्या होते है petals colorful होते हैं सेपल्स क्या होता है protection में help करता है ठीक है तो फिर एक चीज और यह जो ovary की बात कर रहे हैं अपन यह ovary ripen होने के बाद में क्या बन जाती है fruit बन जाती है इस ovary के अंदर जो female gamut था sorry sorry ovary के अंदर जो ovule था ovule will convert into the seed ovule से बन जाता है सीड और ovary से बन जाता है fruit इसको भी याद कर लेना ovary will change into the fruit and ovule will change into the seed सैपल्स का बताए दिया green color का पार्ट होता है petals का बता दिया colorful पार्ट जो हमें flower में देखने को मिलता है जैसे ही यहाँ पर fertilizer होकर complete हो जाता है उसके बाद में saples and petals क्या होते है गेट जाते हैं जहड़ जाते है ठीक है रिंज ओव हो जाते है चलिए next slide देखते है इस diagram को भी बहुत ही अच्छे से कर ले ना ready जो important है यह diagram मैं hand drone भी ले आया हूँ ताकि आप इसमें से भी देख सकते हो इसमें इन्होंने के देखो कितने अच्छे से बना रखा है फिर में और वरी को अनडर भी क्या पाय जाता है और प्लॉट पाय जाता है पिर मेयल वाले में देखो क्या डे रखा है र्खा जैसको क्या चलिए नेक्स स्लाइड अब दे रखा है हमें human brain के बारे में human brain में बैसे के लिए तीन बार होते हैं for brain हो गया mid brain हो गया and the hind brain हो चुका है इस चीज के पर तो मेरे को एक next वीडियो बनाना भी है ठीक है जिसमें हम मुझे brain के functions वगर अच्छी समझाने हैं तो वाली चीज में वहीं बताऊंगा अभी के लिए सरफ डाइग्राम देख लो एक फॉर ब्रेन होता है एक मेड़ ब्रेन होता है जिसमें सारी ब्रम वगर आता है फिर मेड़ ब्रेन देखनी रहा ठीक है यह रहा मेड़ ब्रेन फिर आ चुका था अपना हाइंड ब्रेन जिसमें इन पार थे पॉंस मेड़िला अंद दा सारी बैलंग तो यह वाला डाइगराम आपको च्छी से रेडी कर लेना है ब्रेन वाला काफ़ी इंपोर्टेंट देखो only steel open कब होता है जब गार्ड सैल जोड़ी होगा जाता है टीक है तो गार्ड आठाइल हो जाएंगा पकड़ से यहां से पाती निकल जाएगा गार्ड चाल यह लोता सब्सक्राइब करें इस इसनिके ड न नाम प्रणी तब इस नाहरु द्मीं करता है अभी मैंने बदाया था, female वाले में तीन पार्ट होते है, stigma, style and the ovary, ठीक है, तो यह रहा है stigma, style कहां गया, यह रहापना style, ठीक है, यह क्या है, style है, and last वाले पार्ट क्या है, ovary, तो तीन पार्ट हो चुके है, female के, female पार्ट हो चुके, flower के, stigma, style and ovary, इस टीकमों के ओपर आके कौन लेंड किया है, pollen grain land किया, काफी सारे pollen grain land करते हैं, लेगिन उसमें कुछ ही suitable होते हैं, जो pollen tube ग्रो कर पाते हैं, तो यह क्या दिख रही है, pollen tube, तो pollen grain से क्या निकल रही है, pollen tube ग्रो कर रही है, pollen tube germinate कर रही है, stigma के ओपर, इस pollen tube के अंदर, कई बार तो इस बीच वाले X-cell के साथ fuse करता है, और दूसरा वाला इसके साथ वो वाला male gamut जो इस वाले X-cell के साथ fuse करता है polar nuclei के साथ fuse करता है polar nuclei plus male gamut ये तो बनाते हैं endosperm ये तो बनाते हैं endosperm और वो वाला male gamut जो बीच वाले X-cell के साथ fuse करता है यह बनाते हैं zygote यह बनाएंगे zygote male gamut plus female का egg cell यह दोनों मिलके बनाते हैं zygote और polar nuclei plus male gamut मिलके बनाते हैं endosone तो यह नौर्मल सी बात है तो यह हो चुका फिर ovary हो चुका ovary के अंदर मुझे देखने को मिल रहा है ovules ठीक है उसमें मेरे कुछ cells देख रहे है one two three three nuclei चाहर पांच छह साथ आठ नुकलाइज हो चुकी है इतना डीटेल में नी जाना बस डाइगराम रेडी कर लेना अच्छा डाइगराम है इस डाइगराम है चिस और ऋहां चाहा बाइगरामद लेख लेगां से उसके कहाना बहर निकलता है तो यह इसका फ्लोचार्ट वोग चुकी है चल यह दिख खटै कब से पहले कि हैं माउथ कंद्रिक एकेवटी होती इसको हम बोलते हैं बक्कल कैवटी यहां पर दात वगर खाने को करश्च कर देंगे और यहीं पर कुछ एंजाइम वहते जिनको बोलते हैं सलैवरी आमाईलेज जो स्क्टार्ज को ब्रेकडाउन करते हैं ठीक है अमाईलेज हो चुका फिर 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 इसमें प्रोटीन को डाइजिस करें देगा फिर खाना चला जाएगा अपना आगे इसमॉल इंच्टार्ण में कुछ लीवर से जूस आता हैं ठीक है गाल जूस जो लीवर से डारेक नहीं जाता है पहले गौल बेडर में जाता है गौल बैडर से कहाँ आएगा फिर कुछ पैराया से कुछ जूस हाते हैं जो खाने को और फर्धर ब्रीकडाउं करें परक्टली ठीक है फिर से यह andron diagram है देख सकते हैं आप इसको यह sorry gland दिखा रहें जो mouth के उसंड़ होते हैं फिर यह isophagus हो गया ठीक है इस विसाफेस के बाद में कहां जाते है स्सामक में स्सामक के बाद आपक हो स्मॉल इंटेस्टायन में में Clay लास इंटस्टैन में में लार्ज इंटस्टैन में लिवर से फिर तो लेंट को बेज में मद बहुमें तो नीजrotищ देखिए यह द्य को हंपने को रिफ्लेक्स और का ड्याग्राम यह रखाया । रिफ्लेक्स आर्क में मालो कोई भी है ना मैं object को touch करता हूं तो मुझे पढ़ा चलता रहा है बलाब sudden jerk वगर जो movement होते हैं ठीक है उसको हम बोलते है reflex action अचानक से without your conscious effort जो चीज़े लग रही है movement हो रहे हैं उनको बोलते है reflex action रिफ्लेक्स action के दुरान जो pathway cover करता है body अगरे या फिर मेरे inner fibers अगरे जो signal अगरे जा रहे है उसको बोलते है reflex क्या होंगे activate होंगे َّरी सबस्ती करेंगे signal भेजएंगे कहां तक संस्रि निरॉन तक से पास मोटरन से वापस कहां कहां जाए मेरे muscle को में वांप फेक्टर कहरा हूं नहीं कि बस्सक hunवाला जो यह टिक है यह पीछिए reply और जाएगी तो ये वाला है इसको क्या कहता है reflex action ठीक है यह चीज हो चुकिANTक है तो यह डाइगराम भी अच्छा डाइगराम डर मिसो चुका है यह लोवर हो चुका है एपडर में से पंजी पैरणकाइमा ये पैली सैड्ए पैरंकाइमा है की सैड्ड जैन पैरंकाइमाय sext refund डेर तीर रहिए इसका इसका है अब अच्छा है में एक वर से समय के थे तरे सबसे पहले हाव हगो रिलेटेटिब Pret cream इसमें सबसे पहले तेखो नैजल पैसे जा रहा है तो से होते हुई एर कहां जारी एर का पास देख लिते हैं नेजल पैसे से कहां चली जाएगी वह पास चीज मेरी फैरेंग्स होता है जहां पर ईयर भी आती है एंड फूड भी आता है फैरिंग्स होते हमारी हवा जाती है लेरिंग्स में से उते होते हुए wind pipe wind pipe यानी करें किरा wind pipe यानी trackikeya will pipe Payane अचे ने देखो वह कहां जाएगे जाए वे Winter June YBook में क्या होंगे क्या काट कर चैमिन बोलते हैं ब्रॉंकाइ इंब्रोंचिया और इंद चैली फिरूंगों ब्रॉंग और भी स्टॉट чистाइं गयर सब और वilli के सबते हैं चलता है इस बते हैं जोके का र्था इसा सोट से लिए फिर यह इंमने एक्सिटेटी सिस्टम हो चुगा जहां इंकलीड कर चुके यह ब्लू वाली वैने कावा है रेड वाली अरोटा है पेर और किड्निस होती है ठीक है यहां पर रिनल आटरी नेल वेन दिखा रखी है फिर यहां से कुछ निकल रिजिन को यूरेटर कहते हैं तरुकृषिंग कहां चला गया, पलमुनरी आर्टरी के पास, पलमुनरी आर्टरी से होता हुआ, ये कहां पर आ जाएगा, ये कहां पर आ जाएगा, फने म्लそして, तो में अटरी से तर ही मैं सोचूए डूं के गए रहा हूं यहां पर भी आर्टरी पल्मुनरैटि वेन से होता हुआ अप सही यह पल्मुनरी वेन से होता हुद यह कहां चला ज dessना पर एक्सिंद से चला जाएका लेफट अरोट अरोटा से होता हुदा मुर्ण बॉड़ी में दर चला जाएगा ठीक है बोडी में सरकुलेट हो जाएगा फिर यहां पर बोडी ने ओक्षियन को तो क्या कर लिया यूज कर लिया यानि कम हो गए और यहां पर बना क्या है तो अब उस CO2 को बहार निकालने के बारी तो कुछ वेनेकावा होती है उस CO2 को लेके जाती है कहां तक लेके जाती है मैं तो यूजिल्ल यह इसा simple वाला बनाता हूं कि माल यह लंग्स है फिर यहां पे heart है यह left atrium है यह left ventricle right atrium right ventricle यहां से tube blood को ले के आ रही है जो कि कैसा है oxygenated है फिर यहां से नीच्छे tube ले के जा रही है कहां तक ले के जा रही है और राइट वेंटरियम से सकंतेुब निकल रही है complex टक वापस जारी है इसको नौर्मuman ये पल्मॉनारीवेन लेको से और नहीं और अरॉटा से बोडकी और body में oxygen की use हो जाएगा oxygen तो use हो जाएगा CO2 बनेगी CO2 कौन लेके जाएगा वेने कवा, वेने कवा से होता है right item, right item से right ventricle right ventricle से CO2 कहां चला जाएगा pulmonary artery, pulmonary artery से वापस कहां चला जाएगा lungs में, और lungs से CO2 बाहर यह process है, इसको बोलते है blood circulation इसके दो पाट होते हैं, एक होता है pulmonary circulation देखिओ, जो lungs और heart के भीच में circulation चल रहा है, इसको बोलते है pulmonary circulation जो lungs और body के supra, accelerate, heart और body के भीच में जल रहा है इसको बोलते है systematic circulation जो क IOIF यहाँ पर दे भी रखा है circulation होते हैं बैसलि 2 type होता है एक होता है systematic और यह होता है pulmonary circulation lungs और heart के बीच का जो circulation है उसको बोलते है pulmonary circulation और heart और body के बीच का उसको कहते है systematic circulation इसलिए तो हमारे पास कैसा होता है double circulation चल रहाँ डबल circulation एक double circulation धेस रेलेटेड कोश्विषन भी कर लेना कि humans में double circulation ज़रूरी यूं होता है पिर आएके से लास्लाइड है यह नॉट सो इंपोर्टन डाइग्राम लेकिन फिर भी आप इसको करके जाएंगे क्या पता यही आजे बनाना तो नहीं आएगा लेकिन आपसे पूछा जा सकते हैं लेबलिंग पूछी जा सकते हैं कि यह क्या दे रखा है और यह वाला क्या है यह क्या है मेरे कोटिलीडन है यह कोटिलीडन है यह दूसरा कोटिलीडन है तो यह क्या हो गया डाइकोट सीड हो गया कुछ सीड होती है मोनोकोट जिन में सरफ एक ही कोटिलीडन रहता है कोटिलीडन क्या होता है फुड को स्टोर कर लेना तो यहां तक मैंने सारे इंपोर कि आजयुमें